देश में कोरोना संक्रमण पर अब लगाम लगती नजर आ रही है। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के 22,431 नए मामले सामने आए। वहीं 24,602 मरीज कोरोना से रिकवर भी हुए। 24 घंटों के भीतर 318 लोगों की कोरोना से मौत हो गई। देश में कोविड-19 के एक्टिव मरीजों की संख्या में भी गिरावट दर्ज की गई। एक्टिव मामले कम होकर 2,44,198 दर्ज किए गए। केरल में 12,616 मामले और 134 मौतें दर्ज की गई है। केरल देश में इकलौता ऐसा राज्य है जहां अभी तक इतनी बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमण के मामले रिपोर्ट किए जा रहे हैं। Corona Virus की स्थिति नियंत्रण में आने के बाद महाराष्ट्र में आज से मंदिर खोले जा रहे हैं। इसी के साथ लोग अब शिरडी मंदिर, मुंबा मंदिर और देवी देवताओं के दर्शन करने आ सकेंगे। लेकिन इस दौरान कोरोना नियमों का पालन सख्ती से करना होगा। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना जरूरी होगा। मुंबई में कोरोना मरीजों की संख्या में फिर तेजी से इजाफा हो रहा है। आंकड़ों के मुताबिक मुंबई में कोविड के केस 84 दिन के पीक पर पहुंच चुके हैं। तीसरी लहर और त्योहारों को देखते हुए एहतियातन बीएमसी ने अलर्ट जारी कर दिया है। मुंबई में पिछले साल की तरह ही इस साल भी नवरात्र गरबा नहीं होगा। नवरात्रोत्सव को लेकर बीएमसी ने गाइडलाइंस जारी की है। साथ ही बीएमसी ने नवरात्रोत्सव को सादगी से मनाने की अपील करते हुए कहा कि आरती, भजन, कीर्तन या अन्य धार्मिक गतिविधियों के दौरान भीड़ न हो। कोरोना महामारी से जूझने के बाद भी पिछले 2 वर्षों के दौरान आर्थिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देते हुए 20 करोड़ से अधिक भारतीय महिलाओं को मुख्यधारा की वित्तीय प्रणाली में लाया गया। वित्तीय समावेशन में तेजी लाई गई और डिजिटल लेन देन में तेजी आई। भारतीय महिलाओं को इस तरह आर्थिक सशक्तिकरण की शुरुआत हुई।